मैं बस एक चीज जानना चाहती हूँ, कि जब आपको सच में किसी इनसान से या चीज से चोड़ पहुँची हो, या परिस्थितियों से या लोगों से, तो अगर हमने चीजों को बात करके सुलजाने की एक कोशिश कर ली हो, तो उनसे दूरी बना लेना कितना सही या गलत पिशली बार ऐसा कब हुआ था जब किसी ने आप पर चाकू लेकर वार किया था, कभी नहीं है न, अच्छा पिशली बार आपको कम से कम किसी ने पिंच चुबा है था, नहीं, आपको इग्नोर कर दिया, ये अच्छा नहीं हुआ, तो जब आप चोट पहुँचाने की बा अच्छा पिशली बार आपको पहुआ है, नहीं, तो क्या हमें उनसे दूर चाजे जाना चलिए, पर पहली बात यह कि आपको चोट के पहुँच रहे हैं, अगर आप भागने लगी तो आपको हर किसी से भागना पड़ेगा, क्यूंकि हर कोई आपको चोट ऐसा कोई परफेक्ट इंसान नहीं होता, जो आपको दुख नहीं देगा, हर इंसान आपको दुख देगा, अगर आप किसी परफेक्ट सफेद घोले पर बैठे राजकुमार का इंतिजार कर रही हैं, तो ऐसा कोई आदमी नहीं होता, मेरा विश्वास कीजिए, आप कर सकत मैं याँ बहुत टाइम से हूँ ऐसा कोई आदमी आउरत नहीं है जो जो परफेक्ट हो मैं चाहता हूँ कि आप पीछे मुड़कर देखें आज आप यहाँ गुजरात में हैं तो यहाँ कृष्णी के लिए इतने बड़े-बड़े उच्जव होते हैं मैं कह रहा हूँ ऐसा आदमी भी उनके लिए ठीक नहीं था उनके आसपास वालों के लिए तो कहीं पर भी कोई परफेक्ट इंसान नहीं होता तो वो वो आपको दुख नहीं देते वो बस वही कर रहे हैं जो उन्हें सबसे बढ़िया आता है आपको चोट पहुँच रही है न जट तक कि वो आप पर वार नहीं कर रहे हैं अगर वो आपको चाकू से मारने लगे तो आपको बिलकुल दूर जाना चाहिए वहां नहीं रहना चाहिए पर वो कुछ बोल रहे हैं वो जो बोल रहे हैं, वो क्यों बोल रहे हैं, उन्हें बस उतना हीं पता है, हाँ या नहीं, आपको किसी माहौल में नहीं रहना होता है, इसलिए नहीं कि आपको कोई दुख पहुचा रहा होता है, बलकि इसलिए कि कुछ माहौल ऐसे होते हैं, जो आपको कारगर नहीं होने मैं कुछ करना चाहता हूँ एक खास माहौल में ये कारगर नहीं होगा तो मैं अपनी उर्जा वहां बरबाद नहीं करना चाहता मैं कहीं और चला जाओंगा पर इसलिए नहीं कि वो मुझे चोट पहुचाएंगे अगर वो आपको शूट करने वाले हैं तो आपको दूर जाना चाहिए नहीं तो क्यों